हाँ हालो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग अबरीबडी देखिए आज मैं इस वीडियो में 12 क्लास के लिए रिप्रोट्ट हुमन रिप्रोड़क्शन का यह चेप्टर लेका है हूं मैं आपको बता दूँ यह चेप्टर आप के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आम तोर से देखा जाता है कि क्लासेज में भी इन चेप्टर्स को लोग बच्चों के लिए ही छोड़ देते हैं अपने पंठें के लिए CBSC बोर्ड ने, ICSC बोर्ड ने, UP बोर्ड ने या जितने भी स्टेट्स के बोर्ड हैं उन लोगों ने बच्चों की एज को देखते हुए कि बच्चों को अपने रिप्रोड़क्टिव आर्गन्स के बारे में सही और सटीक आथेंटिक जानिकारी मिल सके इसके लिए सब चेप्टर रखे गए हैं लेकिन क्या होता है कि बच्चे इन चेप्टर्स को सही ढंग से पढ़ी ही नहीं पाते हैं हम अपने अंगों के बारे में हम बाहरी चीजों के बारे में खुब सारा जान लें हम अपने डाइजेस्ट्री सिस्टम के बारे में नहीं जान पाएं हम अपने respiratory system के बारे में नहीं जान पाएं, हम अपने respiratory system के बारे में नहीं जान पाएं, हम blood vascular system के बारे में नहीं जान पाएं, हम neural system के बारे में नहीं जान पाएं, हम अपने sense organs के बारे में नहीं जान पाएं, हम अपने reproductive organs के बारे में नहीं जान पाएं, तो हम बाहरी चीजो को जानके क्या कर लेंगे यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम है खास तोर से बच्चों के लिए और इस एज गुरुप के बच्चे इन चीजों के बारे में किसी दूसरे से डिसकस भी नहीं कर पाते हैं अपने हम उम्र बच्चों से जहां उनको सही जानकारी बिल ही नहीं पाती है इसी लिए मैंने खास तोर से इस चेप्टर को आपको समझाने के लिए आज ये चेप्टर मैंने सेलेक्ट किया है तो देख तो देखिए लिए कि human reproduction में कुछ ऐसे जए घटमाएं क्या हें जो हमेशा रिलेटेड होती है human reproduction से रिलेटेड है तो सबसे परए reproductive events के बारे में देखिए इवेंट्स कुछ चीज़ें जो मैं आपको बताने जा रहा हूं यह बार-बार रिवाइज होंगी कुछ चीज़ें तो प्लांट्स रिप्रोडक्शन में भी है मैंने पीछे भी बताया था हुमन रिप्रोडक्शन में किसी वेनिमल के रिप्रोडक्शन में चीज़ें बार-बार आएंगे यह सब्द बार-बार आएंगे जिसको टर्मिनोलजी कहा जाता है कुछ सब्दों को जानना उनके डेफिनिशन को जानना एक बायो के स्टूडेंट्स के लिए बहुत आवस्यक है अगर कोई आप से पूछ दे कि इस सब्द का मतलब क्या होता है तो आप कैसे पताएंगे आपको पते नहीं होगा तो मैं उन कुछ इवेंट्स कुछ कारे में बताऊंगा जो साथ में डेफिनिशन सबसे पहले तो गैमिटो जैनेसिस यह क्या होती है गैमिटो जैनेसिस का मतलब होता है फार्मेशन आप गैमिट्स का बनना और यह फार्मेशन दो रूप में होता है मेल्स में होता है तो इस्पर्मेटो जैनेसिस जिसमें इस्पर्म बनते हैं फिमेल में होता है तो उजैनेसिस जिसमें ओवम या एग कहते हैं यह बनता है तो गैमिटो जैनेसिस के एक ऐसा प्रासेस है फार्मेशन आप गैमिट्स आपको पता है कि गैमिट्स में क्रोमोसम्स की संख्या हाफ होती है आधी होती है दूसरी चीज है इन्सेमिनेशन इन्सेमिनेशन अब इन्सेमिनेशन क्या है कि टूसरी आफ कि गैमिट्स देखो आंग तो से फिमेल गैमिटका ट्रास्फर नहीं होता है आप जितने भी देखरिजीए पौधों से लेके एनिमल्स में ओवरी में ही ओव्यूल होता है उसका ट्रांसफर नहीं होता है मेल गैमिट्स का ही ट्रांसफर होता है इस्पर्म का ही ट्रांसफर होता है अब इस्पर्म ओवम तक कैसे पहुँचें इसको इन्सेमिनेशन कहलाता है मतलब इसपर्म को किसी तरीके से उवम तक पहुचाना ताकि फटलाइजेशन हो सके यह इन्सेमिनेशन तो कहते हैं कि ट्रांस ट्रांस्फर आफ कि इस पर्म्स कि टू अब देखिए इसके बाद जो आता होता है फर्टिलाइजेशन फर्टिलाइजेशन इसको हम लुगा निश्य चन कहते हैं कि जब मेर्ग और मुल गय निंट November दोनों एक साथ मिल जाते हैं तो उनके निउख्लियस निउक्लियर पार्ट आपस मिलते हैं और किसे कोई मतलब निया सि最्ब नूल गयाउ स्मिल्स मिलते हैं जैब निउख्लिएज तो कर सकते हैं फ्यूजन आफ फ्यूजन आफ डिवजन आफ मेल गैमिट विद फी मेल गैमिट मेल गैमिट का फ्यूजन शुक करते हैं यह फटलाजेशन कहलता है अब अगरा इसंटे पाता है इंब्लांटेशन Karl- इंब्लानटेशन भी देखिए रीटिलाइजेशन के बार एंग में इसे डिविज erlebt है एक से यह सब बनना घई फिर ऐसे डिविजन होता है एक deux不錯 अद्वे Dewa C direसлом बनना चार वह इसे आख सेल बन तो ऐसे ही एक स्टेज आती है बलास्टूला स्टेज आती है मारूला बलास्टूला गैस्टूला ऐसे भी स्टेज आती है मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा बलास्टूला स्टेज अब आती है तो आठ शोलह बतिस ऐसी सेल्स बन जाती है तो इस स्टेज में यह जो एक है अब उसको एक नहीं कहेंगे उसको जाइगोट कहेंगे जाइगोट उसको फिर हम लोग इंब्रियो भी कह सकते हैं अब फट्लाइजेशन तो फैलोप्यं टूब में होता है मैं आगए आपको पढ़ाओंगा वह उसकुन होता है फट्लाइजेशन के बाद ऊंब्रियो इूटेरस में आता है जिसको लोग घरभाशा गोलते है इूटेर qué मैं के युटेरेश के दिवालंट से जुड़ जाता है इंप्लांट हो जया सकते हैं तो कहते हैं कि a ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग सब तो बहुत सही नहीं है, ज्वाइनिंग आफ इंब्रियो टू यूटेरिन वाल, यूटेरिन की वाल से इंब्रियो आखे जूड़ जाता है, वहाँ धंस जाता है, यह कर सकते हैं, इसके बाद आता है गेस्टेशन, G-E-S-T-A-T-I-O-N, गेस्टेशन क्या है, देखो आप सब लोग human being के रिफ्रेंस में पढ़ रहे हैं, फटलाइजेशन के बाद इंब्रियो यूटेरिस में इंब्रियो का डवलप्मेंट कुछ समय तक होता रहता है, जब वो इंब्रियो पूरा फटस बन जाता है, एक बच्चा बन जाता है, जर्म से पहले जो बेबी होता है, उसका पूरा फार्मेशन हो जाता है उसके बाद उपैदा होता है तो ओ जो फर्टिलाइजेशन से लेके डिलिवरी तक ओ जो पीरियड कहलाता है ओ गेस्टेशन पीरियड कहलाता है पीरियड बिट्वीन फर्टिलाइजेशन एंड पार्टूरियशन पार्टूरियशन का मतलब है बर्थ जन्म और फर्टिलाइजेशन के बीच में जो पीरियड होता है बच्चे के बढ़ने का ओ गेस्टेशन पीरियड कहलाता है ठीक है अब लास्ट है पार्टूरिशन या पार्टूरिशन इसका सिधा मतलब है बर्थ आफ चाइड्ड चाइड्ड न्यू बार्ड बच्चे का जन्म और डेलेवरी कहते हैं डेलेवरी के इंगलिश सब्द है पार्टूरिशन एक बालाजिकल सब्द है ठीक है यह देखिए अब आपको क्लियर हो गया होगा गेमिटोजेंसिस इंसेमिनेशन फर्टिलाइजेशन इंप्लान्टेशन गेस्टेशन और रिप्रोडक्शन के दवरान यह घटनाएं होती है अब मैं थ्वासा आप लोगों को इसको थ्वा मिटा दूं फिर थ्वा और आगे बढ़ता हूं ठीक है अब देखिए बात आती है प्यूबर्टी की प्यूबर्टी प्यूबर्टी क्या होता है मैंने रिप्रोडक्टिव हेल्थ में थ्वासा इसका रिफ्रेंस दिया था प्यूबर्टी का प्यूबर्टी जो है जिसको हम लोग यूवा वस्था बोलते हैं कहते हैं कि इनकी बाड़ी अब मैच्योर हो गई है एक एडोलिसेंस पिरियड होता है एडोलिसेंस जब बच्चे की गुरूट शुरू होती है मैं बता दूँ लड़कियों में 10 साल से 11 साल के अंदर बाड़ी और 6 आर्गंस की गुरूट शुरू हो जाती है जब ये गुरूट शुरू होती है तो बहुत सारे सरीर में सेकेंडरी सेक्शुल करेक्टर विख्षित होते हैं तो वो कुछ समय लगता है जैसे अगर मैं 10-11 साल से कह रहा हूं 2-3 साल चार साल समय लगता है लड़कों में 12-13 साल से शुरू हो के उनको भी 3-4 साल लगता है लेकिन सब में नहीं कि सब में 3-4 साल लगे ये बॉडी टू बॉडी डीफर करता है हो सकता है कि किसी में सेक्स आरगंस अगर 12 साल में डबलफ हो जाएं किसी में 5-6 साल लग जाएं ये अलग-अलग है हम किसी को किसी से तुलना नहीं कर सकते हैं तो प्यूबर्टी में जाके सेक्स्वल मैचूर्टी आ जाती है मेल्स में स्पर्म्स का फार्मेशन होने लग जाता है शुरू हो जाता है लेडीज में ओवम का फार्मेशन शुरू हो जाता है आम तोर से मेल्स में स्पर्म्स का फार्मेशन ओल्ड एस तक भी चलता रहता है लेकिन फेमेल्स में 48-50 साल के आसपास जाते जाते अंडे का बनना रुक जाता है ओविलेशन ओवम फार्मेशन खतम हो जाता है जिसको मीनोपास कहा जाता है मेंस्टुवेशन बंध हो जाता है ठीक है इतना तो समझ में आपके क्या आगया अब मैं शुरू करूंगा रिप्रोड़क्टिव आर्गन से ठीक है तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं कि रिप्रोड़क्टिव आर्गन से हम लोग लेंगे मेल रिप्रोड़क्टिव आर्गन सबसे पहले तो तेस्टिस बहुबचन में करिए इस्क्रोटम तेस्टिस इस्क्रोटम उसके बाद टेस्टी क्यूलर लॉब्यूल्स टेस्टी क्यूलर लॉब्यूल्स उसके बाद समयनिफ हैरस ट्यूब्यूल्स समयनिफ हैरस ट्यूब्यूल्स उसके बाद कुछ डक्स हैं और कुछ ग्लैंड्स हैं तो मैं डक्स का नाम लेग देता हूं स्पर्म डक्ट और उसके बाद कुछ एक्सेसरी ग्लैंड्स हैं एक्सेसरी ग्लैंड्स हैं मैं नाम लिख देता हूं यहां ट्यूर्यूल्स की अच्छो नहीं नाम लेग देता नीज्स यहें नाम डक्सेसरी ग्लैंड्स हैं इसेसरे ग्लैंट्स में रेटी टेस्टिस रेटी टेस्टिस उसके बाद वासा इफरेंशिया एडबल एफ ए आर इंट वासा इफरेंशिया एपी डिडाइमिस एपी डिडाइमिस उसके बाद वास डिफरेंश और सबसे लास्ट में हैं यूरेथ्रा और पैनिस अब देखिए यह सारी इसमें बलकि मैं दो चीजें अभी आ छोड़ दे रहा हूं ग्लैंट्स में तो इसमें भी आ जाएगा प्रोस्टेट प्रोस्टेट ग्लैंड भी आ जाएगी और उसके बाद चाहिए कि मैं समझाता हूं जैसे जैसे आगा उसे इसमें आपको समझाता जाता हूं देखें टेस्टिस क्या हैं हम लोगों के में मेल्स में मेल्स में शरीर से बाहर एक जिलनी या पैकेट के अंदर उस पैकेट को इसक्रोटम कहते हैं इसक्रोटम के अंदर एक पेर टेस्टिस होती है और टेस्टिस क्या है टेस्टिस के अंदर जैसे मालो एक टेस्टिस है इसके अंदर ऐसे ऐसे खाने बने होते हैं ऐसे इसमें तो कम बन पा रहा है जगह नहीं है तो और बड़ा अरकर कर दें तो कि ऐसे यह टेस्टीकुलर लॉब्यूल्स होते हैं टेस्टीकुलर लॉब्यूल्स यह 200-200-500 तक होते हैं अईसे यह लॉब्यूल्स होते हैं इन लॉब्यूल्स के अंदर कर सेमेनिफेरस टिब्फी इनको काते हैं सेमेनिफेरस टिब्फी टिब्फी इस समयनी फेराश्टी बूल्स आपस में मिलके ऐसे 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 आते हैं ऐसे समयनी फेराश्टी बूल्स एक विए रहा है यह जो सिमनिफरस्ट टिबूल से यह आपस में मिलके एक यहां से रिटी टेस्टिस बनाती हैं मैंने लिखा है यहां रिटी टेस्टिस और यह सब यहां पर ऐसे करते हैं यहां से इसे इसे मिलके यहां से यहां से यहां से जाती है यह है यह वास्ट डिफरेंस कि वास्ट डिफरेंस और अरे कि एपी डिड़ डिड़ आए मिस अब इसके बात देखिए कि यह हैं वासा इफरेंशिया कि वासा इडबल एफ़ आर इंटी आई यह वासा यहां से निकलती है और यह सारी मिलके एक ट्यूब बनाती है एक ट्यूब कि हम लों किया अफ डामिन में आती है अफ डामें में आती है तो यहां पर दुस्री साइट से भी आती है यहां पर कि ऑली ब्लेडर है जिसको भी उपर से कीडनी है देखिए यहां पर एक कीडनी है इन एसे जो फार हो गया है हम इसको अशें बना दे जो और यह यह इधर से और दूसरी इधर से यह दोनों आती हैं यहां का इसा फूल साजाता है जिसको सेमिनल वेसिकल कहा जाता है यह दोनों हिस्से फिर आके यहां एक साथ मिल जाते हैं और एक साथ मिल के फिर यूरित्रा में खुलते हैं और यहां से यहां पर प्रोस्टेट ग्लेंड पाई जाती है प्रोस्टेट ग्लैंड यहां पर भी एके ग्लैंड होती है बल्मो यूरेथरल ग्लैंड मैं यहां नाम लिखा प्रोस्टेट यहां बल्मो यूरेथरल ग्लेंड यह होती हैं दो ग्लेंड उसके बाद यह एक तरह से यूरेथ्रा है तो इसको मिटा दूँ यह यूरेथ्रा है यूरेथ्रा का मतलब होता है विच पासेज यूरेण और यहां पर जो पेशियां बन जाती हैं वो जो पेशियां बनती हैं वो यहां आके कि यह एसे देखें यह फिर जो है यह मसल्स वोतियां इसको पेशिया जाता है यह यूरेथ्रा है आप लोग की किताब में बुक में इसका इस्ट्रक्चर दिया हुआ है मैं नोट में भी भेजूंगा इस पर बहुत साफ नहीं बन पा रहा है तो आप लोग उस फीगर को भी बना के प्रेक्टिस कर लेंगे तो देखिए यह जो चीजें हैं इस सारा मिल रिप्रोड़क्ट दिखें फिमेल रिप्रोड़क्टिव आर्गंस में सबसे पहले तो ओबर ही आती है एक पेर उसके बाद ओबीड़क्ट या फैलोपियंट ट्यूब आती है उसके बाद यूटेरस आता है उसके बाद सर्विक्स आती है उसके बाद इसके बाद एक्स्टर्नल जैने टेलिया है एक्स्टर्नल जैनाई टेलिया और इसके बाद सबसे लास्ट में में मेंबरी ग्लेंट्स हैं टी ग्लेंट्स है देखिए यह चीजें है यह सब रिप्रोड़क्टिव आरगन से मैं इस इस फिगर में कंप्लीट फींट्स मेल रिप्रोडक्टिव आरगन का बताया गया है देखो यह दोनों और बीज हैं यह ऋविडक्ट को फायलोपियन टूबरी अब ओवी डग्त को हमाक पढ़ने के यसाब से उस्थमस इसे Heli एंपुला एस तो त्था हिस्चा इसके सब्सक्राइब प्रिम्परी इंफंडी बुलं एंपुला एंड इस्थमस यह फैलोपियन ट्यूब ही है ओवी डग्त ही है यह ओबरी हो गई राइट साइड लेप साइड को अबरी यहां से भी जुड़ी होती है उसके बाद बॉडी वाल से भी जुड़ी होती है उसके बाद देखिए यह का हिस्सा है यू टरस जो सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है उटरस मतलब होता है गर्भ अरुटै देवता की मूर्ति भगवान की मूर्ति कहां रखी रहती है गर्व गर्फ ग्रीमें गर्व गर्व गरीमें इस दो मूस्ट सैक्रेट प्लेस आप टेम्पल मंदिर का सब से मेंट्र वाली पर्टिम के समय इंड्रो मेंस बंत् traits टूपत रहती है जिस समय का मेंगिख विल्यज्न यहां होता है एक निकलता है वह यहां से होते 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 यहां तक आता है यहां आने के बार फटलाइजेशन होता है और यहां कहीं आके इंप्लांट हो जाता है यह इंप्लांट हो जाता है यहां उसके पहले ही पूरे इंडोमेट्रियम की दिवाल बलड वगारे से बिल्कुल भर जाती है करने के लिए अब उसके बाद देखे इसको कहते हैं कि इसको शर्बिक्स के नीचे वाला जो कुनिकल पार्ट होता है सग्रा इसके बाद जो नीचे वाला भाग पार्ट होता है कि ट्यूब की तरह होता है उस ट्यूब के विजाइना कहा जाता है विजाइना की जो ओपनिंग है उसको वलबा कहा जाता है विजाइना के ऊपर दो तरह की परते होती है जो उसको ढखे रहती है उनको लेविया मेजोरा लेविया माइनोरा और प्यूबिक मॉन्स प्यूबि तो हम कह सकते हैं मुंवह तको यूटेरस को उम्ब भी कहा जाता है अब उसके बाद यह चिलोड बज जाते हैं मेमरी ग्लैंड कि मेमरी ग्लैंड कि मेमरी ग्लैंड क्या होती है लेक्टील ग्लैंड दुख धगरंतियां किसी भी इनके खास खास करेक्ट्रिस्टिक में इनमें जाते हैं में मेंडमरी ग्रैंड्स पाई जाती हैं मेमरी ग्रेंट्स में मिल्क प्रोडक्शन होता है बहुत सारे एल्वियोलाई छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे गैप पाए जाते हैं जिनमें मिल्क भरता रहता है वह भी हार्मुनल प्रोलेक्टिन हार्मुन बनता है उसकी वज़ा से होता है तो मेमरी ग्रेंट्स ज अभी आपनों को टेस्टिस का टी आस बताना पड़ेगा ओवरी के अंदर और फारमेशन कैसे होता है और बीलेशन कैसे होता है फटलाइजेशन कैसे होता है काफिझ लंबा चेप्टर है इसको मैं दो-تिन पार्ट में करूंगा ता कि आपको समझने में दिक्कत नहों इस चै भी बताया है इस चैप्टर को आप बहुत ध्यान से पढ़ना आप बहुत ध्यान से पढ़ोगे तो कई सारे conception आपके clear हो जाएंगे पिर भी अगर कहीं problem है तो आप comment box में comment डाल सकते हैं मैं देख लूँगा अपने students में फोन भी कर सकते हैं जो फोन के contact में फोन भी कर सकते हैं ठीक है और वीडियो देखकर लाइक और शेर उसके बाद सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि अगर वीडियो आपको पसंद आएगा तो होसता है कि मैं अगला वीडियो इससे थोड़ा और अच्छा बना के भेजू कहां कोई कमीनर है ठीक तैम् कु यूड़ा